हाई फ्रेंड्स। फिछली क्लास में čैप्टर फ़र्स्ट का 5 marks का इंपर्टेंट कोस्टन किया था इंडस्टिरल इंजिनियरिंग में आज तो 10 marks के important question करेंगे, फ़र्स्ट चैप्टर के तो फ़र्स्ट कोस्टन है da explain the internal factors affecting productivity in detail यह आया हुए 10 marks में भी यह जो है कई बार 5 marks में पुछ लेता है तो इसे ध्यान से पढ़ते हैं दूसरा है water the causes of decreasing productivity और थर्डर डिसका सेनी टू में थर्श टू इंप्रूब productivity तो आईए तीनों question बारी बारी से करते हैं 10 marks का है तो 10 marks से related जो है जितना content होना चाहिए वो book में है इतना यह काफी है तो question इंटर्नल factors जैसे 5 marks में पढ़ा था कि तीन है product factor, plant and equipment और technology तो पहला product factor है तो product factor जो है product के लिए जो output राप्त करने के लिए जो भी requirement होती है product factor कहलाता है in terms of productivity it means the extent to which the product meets output requirement product is judged by its usefulness product judge किया जाता है यूज के हिसाब से market में क्या इस्तमाल है उसका क्या useful है कितना कितना मांग है demand है इस हिसाब से product factor depend करता है product select करना depend करता है the cost benefit factors of the product can be enhanced by increasing the benefit at the same cost और by reducing cost for the same benefit तो cost benefit factor जो है वो प्राप्त किया जा सकता है benefit को बढ़ा करके उतने ही cost पे benefit कैसे बढ़ेगा जैसे उसमें जो ideal time है वो कम कर दें जो या scrap है वो घटा दें इस माद्यम से जो है product की जो benefit है वो बढ़ सकती है दूसरा point है plant and equipment plant और equipment जो है बहुत ही important role play करता है productivity को बढ़ाने के लिए the increase availability of plant through proper maintenance and reduction of ideal time increasing the productivity means जो plant की जो चीजें है plant का जो space है उसका अच्छी तरह से इस्तमाल किया जाए और idle time means जो खाली time जो निकलता है वो खाली time ना हो उस समय जो कुछ न कुछ processing होती रहे इससे जो है productivity बढ़ती है productivity can be increased by paying proper attention to utilization storage modernization cost investment etc means productivity बढ़ाई जा सकती है ध्यान दे करके किस चीजों पर ध्यान दे यूटिलाइजेशन पर जैसे भी बताया था जो plants के अंदर जो भी चीजें है mine material machine उसकी जो उपयोग है बहुत ज़्यादा ज़्यादा उपयोग किया जाए उसका अच्छी तरह उपयोग किया जाए storage, store करके proper store करके modernization means product में modernization करके या जो operation है उसमें modernization करके cost control करके और invest करके इस तरह से productivity को हम change कर सकते हैं बढ़ा सकते हैं इसके बाद technology तो टेकनलोजी जो है latest technology जैसे robot system है फिर automation में आ जाता है और भी FMS flexible manufacturing system handling system इन सब का जो है automatic जो मसीने है computer control मसीने हैं उसका इस्तमाल करके हम जो है काफी हद तक productivity को बढ़ा सकते हैं जैसे जो टेकनलोजी है यह factor निर्वर करती है size and capacity of plant अगर big size है तो वहाँ पे बड़ी बड़ी मसीने लगा सकते हैं छोटी में जो है दिक्कत आ सकती है टाइमली supply and quality of inputs लगातार अगर input supply हो रहा है रा मेटरियल लगातार मिलता जा रहा है तो जो मसीने हैं उसका ज़्यादा ज़्यादा यूटिलाइज हो पाएगा रोबोट्स का भी इतलाइज हो पाएगा प्रोडक्षन प्लानिंग and control प्रोडक्षन प्लानिंग कंट्रोल सही हो रिप्यार और मेंटेनेंस जो डिपार्टमेंट है वो सही तरीक्षे से काम करें बेस्ट रिड़क्षन जो बेस्टेज है वो कम हो जाए इफिचियंट मैट material handling system है वो भी परभावी हो तब जो है यह जो है संभब है इसके बाद next question है water causes of low productivity के क्या क्या कारण है तो इसके कुछ कारण है में में इंप्रूब डिजाइन ऑफ प्रोड़क्ट इंप्रोपर सौरी इंप्रोपर डिजाइन ऑफ प्रोड़क्ट डिजाइन जो प्रोड़क्ट की है वो प्रोपर ना हो इसके कारण से productivity decrease होती है question है decrease in productivity यह low productivity दूसरा कारण है incorrect quality standard quality standard अगर सही नहीं है तो भी प्रोड़क्टिवीटी घटती है इंप्रोपर machines used मसीनों का सही तरीके से इस्तमाल ना हो तभी productivity घटती है इंप्रोपर process control leading to wastage and reprocessing सही तरीके से process control ना किया जाए जिससे wastage क्या होगी जादा होगी या reprocessing rework का काम बढ़ जाएगा इससे भी जो है इंप्रोपर ले आउट ले आउट जब इंप्रोपर हो excess product variety leading to the idle time तो product variety जादा होती है तभी idle time क्या हो जाता है बढ़ जाता है क्योंकि बार बार टूल चेंज करना पड़ता है पूर प्लानिंग प्लानिंग अगर सही ना हो लैक आप रा मेटेरियल रा मेटेरियल की कमी हो बे breakdowns and accidents accident ज्यादा हो और breakdown हो machine बंद हो पूर workmanship यानी working जो है work supervisor है उन सबका जो है कारिशली जो है कम जोड हो इस तरह से जो है productivity घट जाती है इसके बाद अगले दिन next question discuss करेंगे thank you